दोस्तों, motorola बहुत ही इंटरेस्टिंग स्मार्टफोन्स लॉन्च कर रहा है। अब देखिए, ये जो फ़ोन है moto edge 40 neo, एक तो ये काफ़ी अमेजिंग दिखता है। वैसे ये दुनिया का पहला IP68 rated smartphone है। वीगन लेदर फिनिशिंग के साथ में आता है, प्लस 144 हर्ट्ज कर्व डिस्प्ले के साथ में आता है। और इसका जो प्राइसिंग है ये भी काफ़ी बढ़िया है। लेकिन motorola फ़ोन्स की सबसे बड़ी इशू आज की तारीख में ये है कि इनके जो फ़ोन्स हैं ये आउट ऑफ स्टॉक हो जाते हैं, इतनी आसानी से मिलते नहीं हैं। वैसे चलिए चेक करते हैं कि ये जो Motorola Edge 40 Neo है इसका परफॉर्मेंस कैसा है, देखते रहिए। तो ये है बॉक्स पैकिंग, ये भी प्लास्टिक फ्री पैकिंग है। ये जो कलर वेरिएंट मेरे पास है ये है Pantone कैनियल बे, काफ़ी अमेजिंग दिखता है। और जो हैंड फील है, क्योंकि इस पर वीगन लेदर यूज़ किया गया है, वो भी काफ़ी अमेजिंग है। बॉक्स में बुकलेट है और सिम ट्रे इजेक्टर पिन दिया हुआ है और एक केस भी दिया हुआ है। ये भी एक काफ़ी इंटरेस्टिंग केस motorola ने बॉक्स में दिया हुआ है। ये क्लाइमेट फ्रेंडली फ़ोन केस है, ये 100% प्लांट बेस्ड है और इसमें कोई भी शार्प एजेस नहीं है, कर्वी डिज़ाइन है और ये वाकई में एनवायरमेंटल फ्रेंडली भी है। और ये देखिए, केस मैंने इस फ़ोन के ऊपर लगा दिया है। बहुत ही यूनिक टाइप का केस है जो कि जो लुक एंड फील है प्लस जो हैंड फील है इस फ़ोन का, उसे काफ़ी हद तक ये चेंज करता है। एंड ऑफ कोर्स ये प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करता है। इसके अलावा बॉक्स में ये 68 वॉट का अडाप्टर दिया हुआ है और केबल दिया हुआ है। लुक्स की अगर बात करें तो काफ़ी इंप्रेसिव है। ये दुनिया का लाइटेस्ट IP68 rated smartphone है जो कि वीगन लेदर फिनिशिंग के साथ में आता है। जो टच है काफ़ी बढ़िया है और ख़ास करके क्योंकि इसका जो फॉर्म फैक्टर है ये एक तरह से कर्व टाइप का है। स्क्रीन भी कर्व्ड है और जो बैक है वो भी कर्व्ड है। जो फील है, हैंड फील, वो काफ़ी अमेजिंग है। ये 10 बिट कर्व्ड डिस्प्ले है, 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट सपोर्ट के साथ में आता है। फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन है, H D R ten plus support के साथ में आता है। 1300 निट्स ब्राइटनेस है, मतलब कि धूप में ये जो डिस्प्ले है बहुत ही बढ़िया तरीके से विजिबल है। ये 6.6 इंचेस का पी ओलेड डिस्प्ले है। रियर साइड पर डुअल कैमरा सेटअप दिया हुआ है, 50 मेगापिक्सल और 13 मेगापिक्सल और सेल्फी कैमरा 32 मेगापिक्सल का है। ये है कैमरे का इंटरफेस। फोटो मोड में वाइड एंगल का ऑप्शन है, मैक्रो का भी ऑप्शन दिया हुआ है और फिल्टर्स के भी ऑप्शंस यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। पोर्ट्रेट मोड बैकग्राउंड को ब्लर करता है, यहाँ पर काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ये देखिए 24 मिल, 35 मिल और 50 मिल का ऑप्शन मिलता है आपको पोर्ट्रेट मोड में, जिससे आप बहुत ही बढ़िया सिनेमैटिक स्टाइल के फ़ोटोज़ शूट कर पाएंगे। प्रो मोड भी है, अगर आपको मैनुअल फोटोग्राफी का नॉलेज है तो आप ये जो मोड है इसे यूज़ कर सकते हैं। इनके अलावा ये सारे ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं। वीडियो मोड में मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि इसमें स्टेबिलिटी का ऑप्शन दिया हुआ है, प्लस होराइजन लॉक का भी ऑप्शन दिया हुआ है। तो आप किसी भी प्रकार से जो हैंडसेट है इसे मूव करें, जो फ्रेमिंग है वो काफ़ी हद तक स्टेबल रहने वाला है। ये देखिए, ये है सैम्पल फ़ोटोज़, ये मैंने फ़ोटो मोड से शूट किया हुआ है। ये मैंने जो वाइड एंगल ऑप्शन है उसे यूज़ करके शूट किया हुआ है। ये है पोर्ट्रेट शॉट, काफ़ी बढ़िया शॉट इसने शूट किया हुआ है। बैकग्राउंड ब्लरिंग भी काफ़ी बढ़िया है।
ये है लॉन्ग शॉट और नाइट शॉट्स भी ये काफ़ी बढ़िया शूट करता है। ये है वाइड एंगल नाइट शॉट और ये है वन एक्स नाइट शॉट। और सेल्फी भी ये काफ़ी बढ़िया शूट करता है। ये देखिए, मैंने ये स्टूडियो लाइट में शूट किया हुआ है। सेल्फी में भी आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं, थोड़ा सा वाइड एंगल सेल्फी और दूसरा है नॉर्मल सेल्फी। और ये देखिए, ये है वीडियो जहाँ पर मैं चल के रिकॉर्ड कर रहा हूँ। स्टेबिलिटी इसकी काफ़ी बढ़िया है। इसमें दुनिया का पहला MediaTek Dimensity 7030 processor use किया गया है और ये है एंटूटू बेंचमार्क स्कोर जो कि काफ़ी डिसेंट है। इस हैंडसेट के ऊपर आप हाई एंड गेम्स खेल पाएंगे और नॉर्मल यूसेज के लिए भी जो हैंडसेट है काफ़ी बढ़िया है। अगर आप ज़्यादा वीडियोज़ देखते हैं तो उसके लिए ये जो हैंडसेट है बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, इसलिए क्योंकि ये बढ़िया डिस्प्ले के साथ में आता है, प्लस स्टीरियो स्पीकर्स इसमें दिया हुआ है। ये eight G B, one twenty eight G B या फिर twelve G B, two fifty six G B variants में अवेलेबल है। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, सिक्सटी एट वॉट का चार्जिंग सपोर्ट दिया हुआ है। ये फिफ्टी परसेंट तकरीबन पंद्रह मिनट में चार्ज हो सकता है। तो लुक्स के मामले में, स्पेसिफिकेशंस के मामले में, परफॉर्मेंस के मामले में काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन है। बेस्ट स्मार्टफोन कह सकते हैं, अंडर रुपीज़ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। ये फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल होगा। इसका प्राइसिंग है twenty three thousand nine hundred and ninety nine rupees, eight G B वाला जो वेरिएंट है उसकी, और ट्वेल्व जी बी वेरिएंट का प्राइसिंग है ट्वेंटी फाइव ट्रिपल नाइन। और फेस्टिव पीरियड के दौरान आपको अच्छे प्राइसिंग में मिल सकता है ट्वेंटी ट्रिपल नाइन और ट्वेंटी टू ट्रिपल नाइन। इसके अलावा exchange bonus plus bank offers भी अवेलेबल होंगे। अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देखते रहिए।